Hey guys, welcome back to my channel. तो गाइस, आप भी करना चाहते हो अपने चेहरे को, हाथ पैरों को एकदम गोरा रातों रात, वो भी ऐसी आपके साथ रेमेडी शेयर करने वाली, इतनी ज़्यादा नेचुरल है, घर की चीज़ों से बन जाएगी, आपको बाहर की चीज़ लाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतनी नेचुरल है कि अगर आप बाहर का कोई प्रोडक्ट यूज़ करते हो तो उसके यानी कि उसकी तुलना में ये जो प्रोडक्ट आप ये जो रेमेडी बना रहे हो उसकी रेट है वो हाई है, यानी कि इतना ज़्यादा फ़ायदा करती है कि आप इसको रात को लगा के सो जाओगे एंड सुबह अपना चेहरा अपने मिरर के सामने देखोगे तो आपको खुद को पता चलेगा कि हमने आज ऐसा चेहरे पे क्या लगाया कि हमारी स्किन ग्लोइंग बहुत ज़्यादा, हमारे चेहरे पे जो रिजल्ट है ना वो खुद आपको दिखाई देगा। आप खुद मेरे को बोलोगे कमेंट करके कि आपने ये रेमेडी पहले शेयर क्यों नहीं की, इतनी आसानी से बन जाती है। एंड आपके यानी कि चेहरे पे ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, आपके आंखों के नीचे बहुत ज़्यादा यानी कि डार्क सर्कल है, आंखों के नीचे बहुत ज़्यादा यानी कि हद से ज़्यादा डार्क सर्कल बढ़ गया है आंखों के नीचे और बहुत यानी कि बहुत लंबे टाइम में निकलेगा। बट आपको ऐसी ही चीज़ों से डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं आपको ऐसी भी चीज़ बताऊंगी, चुटकियों में आप अपने डार्क सर्कल को रातों रात गायब कर सकते हो एंड आपके चेहरे पे जो भी गंदगी है, काला सा आपका चेहरा रहता है, एकदम रिमूव हो जाएगा। एंड इतनी आसानी से आपके साथ ये रेमेडी शेयर करूंगी। आलू तो आपको पता ही है, आंखों के नीचे डार्क सर्कल, हमारे चेहरे पे जो भी गंदगी होती है, हमारे चेहरे को ग्लोइंग बनाने में एक ब्यूटी टिप है। इतना ज़्यादा यूज़फुल है कि आप इसको यूज़ करोगे, अगर आप इसको नॉर्मली ऐसे भी रगड़ के अच्छे से अपने चेहरे को रातों को रात को लगा के सो जाओगे सुबह और मुंह धुलोगे ठंडे ठंडे पानी से, तो आपका चेहरा इतना ज़्यादा फ्रेश लगेगा, इतना ज़्यादा यानी कि आपकी स्किन है वो सेंसिटिव रहेगी। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहती है, इतनी ज़्यादा स्किन ग्लोइंग मारेगी, आपसे लोग राज पूछेंगे कि आपने चेहरे पे क्या लगाया है। इस तरीके से एक ले लिया कटोरी एंड आपको मैं बताऊंगी इसको यूज़ कैसे करना है। यहाँ मैंने ले लिया एक कटोरी एंड कटोरी लेने के बाद में हम इसके अंदर लेंगे, इस तरीके से देख सकते हैं आलू छीलन। इस तरीके से जैसे हम लोग आलू छीलते हैं वैसे इस तरीके से ले लेंगे एंड इसको अच्छे से यानी कि छील लेंगे। इस तरीके से आसानी से हो जाएगा। कद्दूकस है, कद्दूकस से आप नॉर्मली इस शेप में कर सकते हो। किसी को यानी कि नहीं मिलता है कद्दू कद्दूकस तो तीन टाइप का आता है किसी के पास कद्दूकस, तो आप वो मीडियम वाला यूज़ करें। अगर आपके पास वो बड़ा वाला यानी कि कद्दूकस है तो इस तरीके से आलू को इस तरीके से अच्छे से कस लेंगे। मैंने यहाँ पर सबसे पहले आलू को काटा था एंड उसके बाद में हल्का सा धुला था एंड उसके बाद में इस तरीके से देख सकते हैं कद्दूकस कर लिया है, जिससे जो काला काला होता है ना जो हम लोग का आलू वो साफ़ हो जाए, इसलिए मैंने थोड़े इसको फ्रेश पानी से धुला था, उसके बाद में इसको कद्दूकस किया है। इस तरीके से देख सकते हैं अच्छे से इसको कद्दूकस कर लेंगे।
आपको रेमेडी इतनी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है कि आप अपने चेहरे पे जो भी दिक्कत है, आपके बहुत ज़्यादा सन टैन होता है, घर से बाहर जाते हैं तो भी बहुत ज़्यादा हमारी स्किन है वो एकदम डल हो जाती है। स्किन के ऊपर इतना ज़्यादा ऑयल रहता है हमारी स्किन के ऊपर, हम लोग कुछ लगाते नहीं हैं फिर भी सुबह उठ के देखते हैं कि चेहरा एकदम ऑयली ऑयली सा रहता है। और हम ऐसी समस्याओं से बचना चाहते हैं, किसी का चेहरा बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहता है, तो आप भी इस तरीके से अगर रेमेडी यूज़ करोगे शाम को यानी रात को लगाओगे तो आपकी स्किन ना ज़्यादा ड्राई रहेगी ना ज़्यादा ऑयली रहेगी, आपकी स्किन एकदम मस्त लगेगी। इस तरीके से देख सकते हैं मैंने कद्दूकस कर लिया है। एंड अब इसके अंदर इसको कटोरी के अंदर डालेंगे। सबसे पहले तो इस तरीके से जो कटोरी थी इस तरीके से मैंने सब इसको इकट्ठा कर लिया, जो चारों तरफ थोड़ा फैल गया था। इस तरीके से पूरा इस तरीके से देख सकते हैं, एक आलू लिया था उसको अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। आलू आपको खुद को पता है कितना ज़्यादा यूज़फुल है हमारी स्किन के लिए। इसको तो मैं सजेस्ट करूँगी कि अगर आप इस रेमेडी को अगर स्किप करें तो आलू तो बिल्कुल स्किप ना करें, क्योंकि आलू तो हमारी ब्यूटी यानी कि स्किन की जान सी होती है। एंड आलू के अंदर हम लोग ऐसी दो चीज़ें ऐड करेंगे कि आप लोग घर पे ही मिल जाएगी आसानी से और बिल्कुल बेनिफिशियल रहेगी। इस तरीके से एक कटोरी फिर से ले लिए। यहाँ लिया है मैंने कपड़ा। कपड़ा ऐसा लिया है जिससे यानी कि जो चीज़ हम लोग छाने वो अच्छे से छन जाए। अगर आपको कपड़ा नहीं यूज़ करना तो आप हाथ से भी इसका रस निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके से मैंने इसको यानी कम टाइम लगे इसलिए मैंने यहाँ कपड़ा ले लिया है। कपड़े से क्या होता है कि सेकंडों में इसका जो जूस है वो निकल जाता है। तो अगर आप इसका रस भी लगाना चाहते हो तो इस तरीके से लग निकाल के एंड आप लगा सकते हैं। देख सकते हैं कितना ज़्यादा रस निकला है। और जो रस है ना ये इसका जो निकला है इतना ज़्यादा यूज़फुल है कि आपकी स्किन को इतना ज़्यादा प्रोटेक्शन यानी फील कराएगा कि आपकी स्किन बाहर धूप में जा रहे हो या आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स हो रहे हैं, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल लगती है, वो सारी समस्याएं इस आलू से ख़त्म हो जाएंगी। इस तरीके से अच्छे से इसका रस निकाल लेंगे। एंड इसको फेंकना नहीं है, जैसे हम लोग आलू को रस निकालने के बाद में फेंक देते हैं, नहीं, हम इसका पराठा भी बना सकते हैं, हम इसको सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमने किसी चीज़ को वेस्ट नहीं करना है। इस तरीके से देख सकते हैं मैंने यहाँ लिया आटा। आटा भी हर किसी के घर में मिल जाता है। आटा पता है क्या करता है, हमारी स्किन यानी नाक, आँख, सिर के ऊपर एंड जो हमारे गालों पे बहुत ज़्यादा काला काला सा धब्बे से रहते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स रहते हैं, उसको रिमूव कर देता है। और आपकी स्किन है ना एकदम यानी कि ऐसी दिखेगी कि आपकी स्किन अलग ही ग्लो मारेगी। अगर आप दस लोगों के बीच में खड़े होगे तो आपकी स्किन है वो अलग ही ग्लो मारेगी। लोग आपसे ट्रिक पूछेंगे कि आपने ऐसा क्या यूज़ किया है, बट आप इस रेमेडी से बिल्कुल आसानी से अपने चेहरे को ग्लोइंग बना सकते हैं। इस तरीके से डाला है हल्दी। हल्दी हमारे फेशियल का एक बहुत बड़ा रूप होता है, यानी फेशियल का जैसा ही काम करता है हमारी स्किन के अंदर। अगर आप फेशियल यानी कि आप पार्लर जाते हो, आप बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ करते हो, बट रिज़ल्ट होता है, ये बात सच होती है कि हमारे को रिज़ल्ट नहीं मिल पाता है। हम लोग बहुत सी चीज़ यूज़ कर लेते हैं, बट एक चीज़ हम ऐसी यूज़ करते हैं जो हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है।
और वो चीज़ इतनी ज़्यादा यानी कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है कि हमारी लाइफ टाइम वो हमारी स्किन को एकदम प्रोटेक्शन फील कराती है। तो अगर आप सारे प्रोडक्ट यूज़ कर लिए ना, पार्लर भी जाके आएंगे, पार्लर में परमानेंट रिजल्ट नहीं मिलता, टेम्परेरी मिलता है। तो आपके लिए मैंने स्पेशली ये वीडियो बनाया, तो आप तो इसको ज़रूर देखें। घर की चीज़ों से बना ये शैम्पू डाला था। शैम्पू हमारी स्किन को, जैसे हमारी स्किन की जो भी गंदगी है ना, डस्ट पार्टिकल्स हमारी स्किन के जमा हो जाते हैं, उसको एकदम रिमूव करने में हेल्प करता है। जो हमारी स्किन होती है, डेड सेल होते हैं अंदर से, हमारी स्किन में जो ब्लड फ्लो होता है वो रुक जाता है इस तरीके से, यानी कि ये चेहरे पे अगर आप ये रेमेडी अच्छे से यानी कि मसाज करके लगाओगे तो आपके जो डेड सेल है ना ग्रो अप हो जाएंगे और आपकी स्किन में जो ब्लड फ्लो है ना स्टार्ट हो जाएगा, जिससे हमारी स्किन नेचुरली एकदम ब्यूटी और हमारी स्किन एकदम ग्लोइंग दिखेगी। इस तरीके से देख सकते हैं मेरा हाथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। एंड अब मैं लगाऊंगी इसके ऊपर इस तरीके से जो मैंने बैटर बनाया था। ऐसा नहीं कि बैटर आप थोड़ा थोड़ा ही लगाएं, नहीं, आप पूरा बैटर लगा सकते हैं इस तरीके से। अगर आपको लगाना है तो आप चेहरे पे भी इस तरीके से ही लगा सकते हैं। मैं तो इसको चेहरे पे भी लगाऊंगी। तो इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ मैंने डबल लेयर लगाई है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, इसलिए मैंने यहाँ इसकी डबल लेयर लगाई है। इसको अच्छे से लगा लेंगे एंड जो बचा हुआ था उसको हम लोग फेस के ऊपर अप्लाई करेंगे। इस तरीके से हाथ पे लगा लेंगे दोनों पे। यहाँ मैंने बट आपको एक हाथ ही दिखाया एंड एक हाथ में मैं आपको दिखाऊंगी कि रिज़ल्ट है वो क्या है। एक हाथ में इस तरीके से इसको सुखाने के बाद में अच्छे से रगड़ के, जैसे यानी कि हमारी हाथ की गंदगी से निकलती है वैसे करके इसको रगड़ के अच्छे से निकाल लेना और ठंडे पानी इसको धोना है। देख सकते हैं इस तरीके से दोनों हाथों में अंतर देख सकते हैं, ये कितना कितना ज़्यादा गोरा लग रहा है। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। तो आपको ये रेमेडी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.